नमस्कार, डेट है आज की 10 दिसंबर 2022 और आज जो था वो इवनिंग सेशन में कंडक्ट किया गया था प्रिजर्वेशन असिस्टेंट का पेपर। ये जो प्रिजर्वेशन असिस्टेंट का पेपर कंडक्ट किया गया था, सबसे पहले तो इसका पोस्ट कोड देख लेते हैं कि इसका पोस्ट कोड जो था वो क्या था। तो इसका पोस्ट कोड था वन डबल ज़ीरो सिक्स। तो इस पेपर को अभी हम डिस्कस करेंगे। वन डबल ज़ीरो सिक्स जो था वो इसका पोस्ट कोड था। और पहले क्वेश्चन से ही आप देखेंगे कि बहुत सारे क्वेश्चन जो था वो रिपीट हुए थे। अगर किसी ने लास्ट वन मंथ की वीडियोस भी कवर की होगी ना, तब भी वो काफ़ी जीके के क्वेश्चन ठीक कर कर आया होगा। खासकर इंडिया जीके पहले बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर से। बोलते हैं which of the following archaeologist initially discover the Mohenjodaro site of Indus valley civilization. तो मोहनजोदड़ो की खोज जो था वो किसने की थी? रखाल दास बनर्जी ने की थी। Option B R D Banerjee जो है वो सही आंसर है। इन्होंने मोहनजोदड़ो साइट जो कि एक सिंधु सिंधु घाटी सभ्यता की साइट है उसकी खोज की थी। ये सारी साइट की खोज किस किसने की है हमने बहुत बार रिवाइज किया है और ये नहीं भूलता जब बहुत बार रिवाइज किया हो आपने। पांचवें नंबर क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं the stupa at Sanchi and the railing surrounding it belong to the period of. तो बोलते हैं कि सांची स्तूप और उसके चारों ओर की बाड़ किसके काल की है? तो इसकी जो सांची स्तूपा है ये मौर्य के शासनकाल का है। ऑप्शन ए सही आंसर है, मौर्याज ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। Question number six repeated question है, बहुत बार हमने डिस्कस किया है, exam में भी पूछा गया है। बोलते हैं the Modi script was employed in the document of. तो मोदी स्क्रिप्ट बोलते हैं ये किसके प्रलेखों में उपयोग की गई थी? ये मराठाओं के जो अभिलेख थे उनके उनमें प्रयोग की गई थी। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which is the which is an ancient Indian work relating to prayer and sacrifice ceremony. तो ये भी हमने डिस्कस किया है कि ब्राह्मण, ऑप्शन सी सही आंसर होगा। ब्राह्मण जो है वो भारतीय कृति है जो प्रार्थना और यज्ञ धर्मानुष्ठान से संबंधित है। एट में बोलते हैं Porus was defeated by Alexander at the battle of. तो अलेक्जेंडर के बारे में ज़्यादा तो कुछ पढ़ने को होता नहीं, यही दो तीन चीज़ें उसकी होती हैं, एक उसकी बैटल कब की, बस यही दो तीन चीज़ें। तो ये इस बैटल का क्या नाम था? इसका नाम था हाइडेस्पीज। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है, हाइडेस्पीज। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which part of the country comprised the Chola kingdom. तो बोलते हैं देश का कौन सा भाग चोल साम्राज्य का हिस्सा है? चोल साम्राज्य का हिस्सा इनमें से अच्छा था। इसमें देखो वैसे तो डाउटफुल है थोड़ा सा, मद्रास और मैसूर, लार्ज पार्ट ऑफ मैसूर आना चाहिए। देखते हैं आंसर की में किस क्वेश्चन को प्रायोरिटी दी जाती है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, बोलते हैं the home rule movement started by Annie Besant aimed at. तो होम रूल लीग का ये क्वेश्चन जो है पहले ही पूछा जा चुका है, attaining self rule for India, option D जो है वो इसका सही आंसर है। मैंने डिटेल में इस क्वेश्चन के बारे में भी आपको बताया था। क्रिप्स मिशन का ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। जब भी हमने क्रिप्स मिशन के बारे में डिस्कस किया है तो हमने डिस्कस किया है कि इस ये कहाँ पर केंद्रित था, ये केंद्रित था कि कंप्रोमाइज बिटवीन दी कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा, compromise between Congress demand of united India and Muslim League demand for partition India, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में बोलते हैं कि seventh schedule of Indian constitution किसके साथ डील करता है।
बारह के बारह शेड्यूल्स हमने पढ़े हैं। सेवन्थ शेड्यूल किसके साथ डील करता है? ये बात करता है यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट की। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। आगे बोलते हैं the declaration which outlines the future programme and policy of political party issued on the eve of general election is called. तो अभी हिमाचल में इलेक्शन हुए, इस क्वेश्चन को आप कैसे भूल सकते हैं कि मैनिफेस्टो जो है वो पहले जारी किया जाता है, जिसको आप घोषणा पत्र कहते हैं। अब दोनों जितनी भी पार्टियां होंगी वो अपना मैनिफेस्टो जारी करती है कि हम आने वाले टाइम में ये ये करेंगे, फिर उस मैनिफेस्टो के ऊपर काम करने की बात कही जाती है कि हम उसके ऊपर काम कर रहे हैं। आगे बोलते हैं who among the following was the constitutional adviser to the constitute assembly of India. तो बोलते हैं निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे? तो ये थे doctor B N Rao, option A सही आंसर है। फिफ्टीन में बोलते हैं there is no reservation for scheduled tribe in legislative assembly. तो बोलते हैं शेड्यूल्ड ट्राइब में की जो है सीट्स होती हैं वो कहाँ पर रिजर्वेशन नहीं है। देखो ये क्वेश्चन भी आंसर की के अकॉर्डिंग हम चेक करेंगे, क्योंकि अगर हम हिमाचल की बात करें ना तो हिमाचल में तो शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए सीटें जो हैं वो रिजर्व हैं। कौन कौन सी सीटें हैं, जैसे कि हमारे भरमौर हो गया, लाहौल स्पीति हो गया, किन्नौर हो गया, बाकी स्टेट मुझे ऐसे ही लग रहे हैं कि सभी में जो है वो शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए रिजर्व हैं। खैर देखते हैं कि आंसर की में कौन से क्वेश्चन को माना जाता है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं सिक्सटीन क्वेश्चन में बोलते हैं which of the following directive principle of state policy has not been implemented so far. तो अभी चार पांच दिन पहले क्वेश्चन डिस्कस किया था यही हमने कि uniform civil code for citizens जो है वो नागरिकों के लिए लागू नहीं किया है, जो कि directive principle of state policy में आता है। ठीक है, ये क्वेश्चन हमने अभी चार पांच दिन पहले ही पॉलिटी के सेशन में डिस्कस किया था। आगे बोलते हैं which is not essential characteristics of federal system. तो फेडरल स्टेट का बोलते हैं कौन सा एक इंपॉर्टेंट फीचर नहीं है, तो division of power important feature नहीं है, ऑप्शन सी सही आंसर है। एटीन में बोलते हैं proportional representation with single transferable vote is used for the election of. तो ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का सिस्टम राज्यसभा में किया जाता है, ऑप्शन सी सही आंसर है। नाइनटीन में बोलते हैं the government's gold auction policy was aimed at. तो बोलते हैं कि सरकार की स्वर्ण नीलामी नीति का क्या उद्देश्य है, इसका उद्देश्य है चेक करना smuggling and reducing the budgetary deficit of central government, option D जो है वो सही आंसर है। ट्वेंटी में बोलते हैं primary objective of union trust of India, UTI के बारे में हम बहुत बार पढ़ते हैं। इसका जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वो है कि प्रमोट करना investment habit among those who have not been able to diversify investment risk, option D जो है वो सही आंसर है। आगे ट्वेंटी वन में बोलते हैं attainment of economic self reliance and बोलते हैं removal of poverty were the main objective of which five year plan. तो ये कौन सी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था? ये पांचवी, फिफ्थ ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है, का मुख्य उद्देश्य था। आगे बोलते हैं कि which is not tributary of Ganga river, तो बोलते हैं गंगा नदी की इनमें से कौन सी सहायक नदी नहीं है। अगर हम गंगा की सहायक नदियों की बात करें तो गंगा की सहायक नदियों में देखो यमुना तो आता है, यमुना इसकी सहायक नदी है, गोमती भी इसकी सहायक नदी है, सोन भी इसकी सहायक नदी है, और सोन भी सहायक नदी है, परंतु इंद्रावती इसकी सहायक नदी नहीं है। इंद्रावती किसकी सहायक नदी है? तो गोदावरी की सहायक नदियों में हमने इसको पढ़ रखा है। 23 क्वेश्चन नंबर देखिए, बोलते हैं छोटा नागपुर प्लेट्यू इज, तो छोटा नागपुर पठार क्या है? ये एक पेनी प्लेन है, ऑप्शन सी सही आंसर है, समप्राय भूमि है ये एक। 24 देखिए बोलते हैं Arakan Yoma is the extension of Himalayas located in, तो अराकान योगा योमा जो है बोलते हैं हिमालय का विस्तार कहाँ पर स्थित है? ये म्यांमार में स्थित है, ऑप्शन डी सही आंसर है। आगे 25 में बोलते हैं which of the following state has the largest number of salt lake in India, तो सबसे ज़्यादा जो सॉल्ट लेक है वो नमक की झीलें हैं वो राजस्थान में स्थित है, ऑप्शन बी सही आंसर है। 26 में बोलते हैं which time of the day is generally the hottest all over India, तीन बजे का टाइम जो होता है वो पूरे भारत में सबसे गर्म होता है। आगे बोलते हैं 27 में जो तंबाकू बोलते हैं गुजरात में कल्टीवेट किया जाता है उससे क्या बनाया जाता है? तो वो जो है वो बीड़ी बनाने में जो है वो इस्तेमाल किया जाता है, ऑप्शन ए सही आंसर है, बीड़ी के निर्माण में उसको इस्तेमाल किया जाता है। आगे बोलते हैं 28 में बोलते हैं Gujarat is the largest producer of salt in India because, तो बोलते हैं गुजरात भारत में नमक का सबसे बड़ा उत्पादक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर विस्तृत शुष्क तट है, because it has extensive dry coast, option A जो है वो सही आंसर है। आगे करंट अफेयर का क्वेश्चन चलता है। करंट अफेयर में बोलते हैं which city recently hosted the general election of Interpol, तो इंटरपोल की जो जनरल असेंबली जो अभी होस्ट की गई वो दिल्ली इंडिया के द्वारा जो था वो होस्ट की गई थी, ऑप्शन सी सही आंसर है। ये क्वेश्चन हमने पढ़ रखा है अगर आपको ध्यान हो। वीडियो के लास्ट में कई बार हम करंट अफेयर के क्वेश्चन डिस्कस करते थे तो उस टाइम हमने ये क्वेश्चन डिस्कस किया था। आगे बोलते हैं which institution recently released living planet report 2022, living planet report 2022 world wide fund के द्वारा जारी की गई, ऑप्शन ए सही आंसर है। 31 में बोलते हैं PM divine scheme which was in news recently aimed at development of which region, तो पीएम डिवाइन स्कीम जो है इसका जो मुख्य उद्देश्य है नॉर्थ ईस्ट रीजन को डेवलप करना है, ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अच्छा, अगर आप तैयारी कर रहे हैं ना HP HIGH COURT CLERK के exam की, तो HP HIGH COURT CLERK के exam की जो टेस्ट सीरीज है उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और जो एक दो नंबरों की कमी आपके सिलेक्शन में रह जाती है ना उसको कवर कर सकते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आगे बोलते हैं थर्टी टू में बोलते हैं the evidence of the trapping zone has been recently discovered in which country. तो ट्रैपिंग जोन के जो कहीं पर भी प्रमाण मिले हैं वो मिले हैं मालदीव्स में, ऑप्शन ए सही आंसर है। थर्टी थ्री में बोलते हैं Mahakal Lok project which was inaugurated recently is located in which state. तो महाकाल लोक प्रोजेक्ट जो है ये मध्य प्रदेश में स्थित है, ऑप्शन बी सही आंसर होगा, मध्य प्रदेश। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। थर्टी फोर में बोलते हैं कि रीजनिंग का क्वेश्चन आपके पास दिया गया है, बताना है रिलेशन इसमें, तो सन इसका ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। इंसर्ट बोलते हैं एक्सट्रैक्ट से संबंधित है, माइटी किससे संबंधित होगा, फीबल, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर होगा। आगे एच एच डब्ल्यू जी जो है वो ऑप्शन सी सही आंसर आ जाएगा। उसके अगले थर्टी सेवन को सॉल्व करेंगे तो option D T N Q F E F E F E O, option D जो है वो सही आंसर है। थर्टी एट को अगर आप सॉल्व करेंगे ऑप्शन बी सही आंसर आ जाएगा, बी इसका सही आंसर है। इंग्लिश का सेक्शन जो है वो आगे चलता है। इंग्लिश के सेक्शन में सबसे पहला क्वेश्चन एंटोनियम पूछा गया है हेट का, तो हेट का जो अपोजिट मीनिंग होता है वो एडमायर होता है, ऑप्शन ए सही आंसर है। और ये क्वेश्चन एक बार रिपीट हो चुका है, हमने ये भी वीडियो के लास्ट में डिस्कस कर रखा है। साइनोनियम पूछा गया है सैगासिटी का, तो सैगासिटी का साइनोनियम क्या होता है, विजडम जो है, ऑप्शन बी विजडम इसका साइनोनियम होता है। आगे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, अगर वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन को देखेंगे तो बोलते हैं a decision made upon a political question by the votes of all qualified person is, तो इसका इसके लिए जो वन वर्ड इस्तेमाल किया जाएगा वो ऑप्शन सी इस्तेमाल किया जाएगा, प्लेबिसाइट, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। फोर्टी टू है फिल इन द ब्लैंक्स बोलते हैं if I take a state state roadways bus it will get late, यहाँ पर होगा वॉन्ट आई, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर होगा। आगे है जी ईडीएम आपके पास, बोलते हैं to mind one's P's and Q's, तो to mind one's P's and Q's option B to be accurate and precise होगा। अब जब भी देखो ईडीएम तो पूछे जाते हैं, परंतु इस पेपर के आंसर की मैं की मैं बात करूँ ना, कोई भी करेक्शन होती है तो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग भी आप चेक करना। वैसे आंसर की जब भी आएगी ना मैं TELEGRAM पर आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। फोर्टी फोर क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं सर्वोत्तम का संधि विच्छेद क्या है, सर्व प्लस उत्तम, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। सापेक्ष में समास पूछा गया है, अव्ययीभाव समास सापेक्ष में जो है वो होगा। आगे बाहर का विशेषण पूछा गया है, बाहरी इसका विशेषण होगा, ऑप्शन ए सही आंसर है। फोर्टी सेवन में बोलते हैं राहगीर में कौन सा प्रत्यय है, तो राहगीर में कौन सा प्रत्यय होगा, गीर प्रत्यय होगा, ऑप्शन सी सही आंसर है। पुरंदर का पर्यायवाची पूछा गया है, पुरंदर का पर्यायवाची जो है वो सचीपति होता है, ऑप्शन डी सही आंसर है। देखो टे, TELEGRAM पर तो मैं बता रहा हूँ आपको कि आंसर की प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अभी इससे आगे इसका HP GK का सेक्शन जो है वो चलता है। ये इसका HP GK आप देखेंगे, HP GK को ना हम डिटेल से डिस्कस करेंगे, तो अगली जो वीडियो आएगी मॉर्निंग में उसमें हम डिटेल से हर एक क्वेश्चन को डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि आपके आने वाले भी बहुत सारे exam हैं तो उनमें भी आपको हेल्प मिल सके, वो भी इंश्योर करना ज़रूरी है। तो वहाँ पर हम अगले सेक्शन को जो है वो डिस्कस करेंगे। TELEGRAM पर आप कैसे ज्वाइन करेंगे? TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए at the rate all exam thirty one अपने TELEGRAM से सर्च करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल जो है वो मिल जाएगा, वहाँ पर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो TELEGRAM पर जुड़ जाइए अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं, डेफिनेटली आने वाले एग्जाम्स में आपको हेल्प मिलेगी। और।